Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय पर क्या एनर्जीज है देखेंगे। Dear guys, so general reading and timeless है। सो यहाँ पर एक कार्ड आया है मेरे पास। सो फर्स्ट एनर्जीज यहाँ पर चेंज की आई हुई है और जो कि चेंज को बता रही है। और ये कार्ड जो है वो यहाँ पर ऐसा लग रहा है इस कार्ड को देखकर कि कोई बिग चेंज जो है वो आपके लाइफ में आ रहा है या फिर कोई बिग चेंज इस समय पर आपकी लाइफ में आया है। और ये कार्ड थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे, डिफाइन करना होगा और कार्ड्स को लेकर कि अनएक्सपेक्टेड चेंज दिख तो रहे हैं बट ये चेंज है क्या और इस चेंज में क्या सिचुएशन ऐसी होने वाली है जो आपकी चेंजेस होंगे। क्या चेंज है, गुड चेंज है, बैड चेंज है या क्या है, थोड़ा सा देखेंगे, डिफाइन कर लेते हैं। सो राशियाँ भी बताती चलती हूँ मैं। वर्गो कैप्रिकॉर्न नज़र आ रहे हैं, एक्वेरियस, टॉरस, वृषभ राशि, मिथुन राशि, तुला राशि, लिब्रा, लियोन, कैंसर। स्ट्रेस में बहुत है, गुस्से में बहुत है, सेपरेशन में है आपके पर्सन, फैमिली का इशू दिख रहा है यहाँ पर। वृषभ राशि और कैप्रिकॉर्न, मकर राशि, एरीज। अगर राशियाँ आपको नहीं मिलती हैं तो आप लोग जो हैं वो कार्ड से एनर्जीज़ को देख सकते हैं। कार्ड में जो एनर्जीज़ आ रही है उस एनर्जीज से भी आप मैच कर सकते हो। वैसे ऑल साइन प्रोडिक्शन होता है, लेकिन जो राशियाँ मेरे को बहुत ज़्यादा हाईलाइट होती हैं मैं वो आपको बता देती हूँ। देखो यहाँ पर फर्स्ट एनर्जीज़ मेरे को जो यहाँ पर दिख रही है वो चेंज की दिख रही है। Then यहाँ पर जो एनर्जीज़ यहाँ पर बन रही है उस एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग गुस्सा नज़र आ रहा है, किसी बात पर गुस्सा है, क्रोधित है आपके पर्सन बहुत ज़्यादा, या फिर ये भी हो सकता है कि इस टाइम पर किसी बर्डन की वजह से बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हो, क्योंकि एनर्जीज़ यहाँ पर दिख रही है स्ट्रेस में, बहुत ज़्यादा तनाव मुझे दिखाई दे रहा है इनको कि बहुत ज़्यादा तनाव है, बहुत ज़्यादा परेशान है किसी बात को लेकर और सेपरेशन में दिख रहे हैं, मतलब सेपरेशन दिखाई दे रहा है। तो देखो एनर्जीज यहाँ पर क्या कह रही है कि सेपरेशन में है आपके पर्सन, ठीक है, और बहुत ज़्यादा मतलब इनकी फीलिंग्स आपको लेकर आ, ऐसी दिख रही है कि जैसे कि दूरियाँ जो आप लोग के बीच में हैं इस समय, या फिर आप लोग के बीच में इस समय बात नहीं हो रही है, ढंग से बात नहीं हो रही है, या फिर ऑन ऑफ सिचुएशन चल रही है, तो इससे परेशान है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस भी हैं, मतलब आपके साथ रिश्ता रखना तो चाहते हैं लेकिन डिस्टर्बेंस बहुत हो रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा मेंटली स्ट्रेस है। अब यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि फैमिली का कुछ इशू है, फैमिली को लेकर कुछ दबाव इनके ऊपर पड़ रहा है, जिस दबाव से ये क्या हो रहा है कि मतलब इनको फैमिली के अगेंस्ट जा नहीं पा रहे हैं, जाना चाहते हैं, फैमिली का प्रेशर दिख रहा है, फैमिली का दबाव इनके ऊपर दिख रहा है, बट मेन चीज़ क्या हो रही है ना कि ये उस दबाव में आ, परेशान हो रहे हैं। इनको इनकी एनर्जीज़ क्या है कि इनकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग ये आपके साथ रिश्ता रखना चाहते हैं, इनकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग आपके साथ जो है वो रहना चाहते हैं, स्टेबल होना चाहते हैं। इन्होंने कमिटमेंट आपको दिया था अगर पीछे कभी, तो ये कमिटमेंट अपना पूरा करना चाहता है चाहते हैं, आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं, आपके फैमिली में रहना चाहते हैं, आपको अपनाना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन कमिटमेंट देने के बाद यहाँ पर ये पूरा नहीं कर पा रहे हैं। दूसरी चीज़, अगर कमिटमेंट नहीं दिया है तो ये देना चाहते हैं लेकिन फैमिली की वजह से रुक रहे हैं। शादी हो सकता है, मैरिज हो सकता है कि आपके साथ करना चाहते हैं, फ्यूचर आपके साथ चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर नाराज़गी मुझे यहाँ पर इसलिए दिखाई दे रही है, सेपरेशन में है क्योंकि ये इसलिए मतलब नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है, या फिर आप ये समझ लीजिए कि आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस है लेकिन वो चीज़ें हो नहीं पा रही है। जो रिश्ता ये आपसे रखना चाहते हैं, जो सिचुएशन इनकी आपके है, वो चीज़ें हो नहीं पा रही हैं। दबाव बहुत ज़्यादा है, दबाव में आकर ही उल्टा सीधा आपसे बोल देते हैं। कभी कभी ऐसा हो सक हो जाता है कि वो आपसे कह कुछ रहे, कर कुछ रहे हैं, है ना। कभी कभी सिचुएशन ऐसी भी हो रही है कि आपको ब्लॉक करके रखा हुआ है, मुझे ऐसा भी दिख रहा है। अच्छा, दूसरा आपका लॉन्ग डिस्टेंस भी हो सकता है रिलेशन, यहाँ पर दिख रहा है, लेकिन लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप आपका ठीक चला था, अभी तक मैं देख रही हूँ लॉन्ग डिस्टेंस था आपका, लेकिन आपका सब कुछ ठीक चल रहा था, बट सडन चेंजेस आ गया। यहाँ पर देख रहे हो आप चेंज, अभी चेंज क्या दिख रहा है, यहाँ पर न्यू विजन का कार्ड दिख रहा है, देन पॉसिबिलिटीज़ दिखाई दे रही है, यहाँ पर इनर वॉइस का कार्ड है, ठीक है। अब ये तीनों कार्ड्स अगर मैं ले लेती हूँ और इस कार्ड के बेस पर मैं इन कार्ड्स को देखती हूँ तो कहीं ना कहीं बहुत चेंज आ रहा है आपके रिलेशन में, बहुत बिग चेंज मैं बोलूँगी कि बहुत बिग चेंज भी आपके रिलेशन में आ सकता है। देखो पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर क्या आ रही है, पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर ये हो रही है कि जो रिश्ता आपका इस समय पर पूरी तरीके से बंद हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, या फिर आ, किसी अन्य की वजह से या किसी बर्डन की वजह से इन्होंने आपसे बात करना बंद कर दी है और कई दिनों से इनका ऑन ऑफ चल रहा है आपको लेकर, है ना, या या कुछ ऐसी चीज़ें जो कि काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग भी आप बोल सकते हो। तो ऐसी सिचुएशन अगर इनकी हो रही है तो यहाँ पर आप यकीन मानिए, क्योंकि इनकी जो इनर वॉइस है, जो इनकी अंतरात्मा, जो इनकी फीलिंग्स है, वो फीलिंग्स में आपको लेकर दूरियाँ नहीं चाहते हैं। अच्छा, इन्होंने लास्ट टाइम कुछ हो सकता है कि आपसे ऐसी बात कही हो आ, पहले कि मतलब मैं आपको पूरा मैं मतलब वादा करता हूँ या मैं मैं हमेशा साथ रहूँगा, कुछ ऐसा कमिटमेंट दिया था, बट अचानक इन्होंने अपनी ही कही हुई बात को इन्होंने रिवर्स कर दिया। मतलब एक पर्सन जो पहले कमिटमेंट दे चुका है, आपको बोल चुका है कि मैं किसी कीमत पर इस रिश्ते को ख़त्म नहीं करूँगा, बट वही पर्सन सडन आपके रिश्ते को छोड़कर चला जाता है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो क्योंकि कहीं ना कहीं इसी वजह से वो सेपरेशन में है, इसी वजह से वो टेंशन में है। दूसरा, आपस में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी मुझे दिख रही है आप लोगों के बीच में। वो मिसअंडरस्टैंडिंग जो है ना वो काफ़ी हद तक आपके रिश्ते को डिस्टर्ब करने के लिए वो है। लेकिन आपके पर्सन जो है ना, मेन चीज़ क्या हो रही है कि जो भी चीज़ें हुई अभी आपके पर्सन, और इसी की वजह से यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि डाउन एनर्जीज हुई, एनर्जीज स्लो हो गई, बट अभी की कंडीशन आप देखिए, कंडीशन में चेंजेस आ रहे हैं। मतलब थर्ड पर्सन जिस चीज़ के बारे में आपके पर्सन को डाउन करने की सोच रहा था, आपसे दूर करने के बारे में सोच रहा था, या फिर बहुत ज़्यादा एक की चार लगाकर बता रहा था आपके पर्सन को, या फिर वो पूरी कोशिश ये कर रहा था कि आपके पर्सन जो है वो आपकी तरफ बिल्कुल आपसे बात नहीं करें, दूरियां बना लें, है ना। उन्होंने शायद ब्लॉक भी आपको कर दिया था इस वजह से, और काफ़ी टाइम से ब्लॉक किया था। आ, लेकिन मन तो मन है ना, दिल तो दिल है, फीलिंग तो फीलिंग है, ट्रूनेस तो ट्रूनेस है। तो यहाँ पर ये इनकी एनर्जीज दिख रही है कि वो फीलिंग्स, वो ट्रूनेस जो आपके पर्सन की है वो यहाँ पर बनी हुई है। मतलब पॉसिबिलिटीज़ है कि वो जो जिसके साथ भी है रिलेशन में अभी, या फिर कोई फैमिली इशू है, तो यहाँ पर वो आपके पर्सन जो है वो कोई आपके लिए बड़ा बिग स्टेप ले सकते हैं, जिसमें कहीं ना कहीं आपका रिश्ता इनके साथ दोबारा शुरू हो सकता है, क्योंकि इनकी जो फीलिंग्स है, जो इनकी एनर्जीज़ है, वो एनर्जीज़ में मुझे यहाँ पर ये चीज़ दिख रही है। उस एनर्जीज़ में मुझे आपके लिए दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है वो कहीं ना कहीं आपके साथ कनेक्ट होना चाहते हैं। उस एनर्जीज़ में मुझे यहाँ पर दिख रहा है लव, उस एनर्जीज़ में मुझे केयर दिख रही है, और उस एनर्जीज़ में ये दिख रहा है कि प्रेशर बहुत है, फैमिली का प्रेशर बहुत है, लेकिन वो प्रेशराइज होना नहीं चाहते, उस प्रेशर में आना नहीं चाहते। वो आपके साथ दोबारा से एक न्यू तरीके से रिलेशन, दोबारा से एक न्यू एनर्जीज में यहाँ पर मुझे आता हुआ दिखाई दे। तो पॉसिबिलिटीज़ बहुत है, एक नया रास्ता आपको मिलने जा रहा है, चेंजेस है, एंजल्स की जो है वो कृपा है आपके ऊपर, डिवाइन एनर्जीज नज़र आ रही है। डिवाइन टाइम आपका स्टार्ट होने वाला है। उस डिवाइन टाइम में अगर आप अलग हो और काफ़ी टाइम से आप अलग हो, तो फिर आप लोग एक होने वाले हो। चेंज यहाँ पर बहुत बड़ा ये दिखाई दे रहा है कि पहले जो पर्सन आपसे बात करने को तैयार नहीं हो रहा था, वो पर्सन अचानक से अब फिर चेंजेस हो रहे हैं, और उसमें चेंजेस में कहीं ना कहीं ये इस समय पर आपको लेकर बहुत ज़्यादा इमोशनली हो रहे हैं। तो ये चेंज मुझे यहाँ पर इनका दिखाई दे रहा है। बाकी के ये कार्ड्स मैंने आपको बता ही दिए कि स्लो एनर्जीज थी, लेकिन धीरे धीरे अब यहाँ पर भी आप देख रहे हो कंडीशन ऐसी हो रही है कि फैमिली का प्रेशर है, प्रेशर में दिख रहा है, वरना यहाँ पर एनर्जीज ऐसी नहीं थी। तो कहीं ना कहीं किसी बात को लेकर कुछ स्ट्रेस तनाव है जिससे इनका बिहेवियर आपको चेंजेस लग रहा है, बट ये ऐसी इतनी आसानी से आपके साथ रिश्ता नहीं ख़त्म करेंगे। ये अगर आप सोच रहे हो कि रिश्ता ख़त्म हो गया तो आप ये चीज़ मत सोचिए, क्योंकि यहाँ पर चेंज का कार्ड इसीलिए आया है जो कि इस फीलिंग्स को बता रहा है कि बहुत जल्द आप दोनों के बीच में एक ऐसी एनर्जी स्टार्ट होने वाली है जिसमें चेंज तो है ही, मतलब आपके रिश्ते को लेकर आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा सीरियस नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी नज़र आ रही है। कोई बिग स्टेप ले सकते हैं, कोई बड़ा डिसीज़न कर सकते हैं, फैमिली के अगेंस्ट जाकर आपके लिए जो है वो स्टेप ले सकते हैं। So dear guys, I hope so connect की होगी मेरी ये रीडिंग। <clears throat> कितना कनेक्ट किया है ज़रूर बता दीजिएगा मुझे। और पर्सनली आपको कोई भी गाइडेंस अगर मुझसे लेनी है तो मेरा नंबर मेरे वीडियो पर मिल जाएगा। And take care, bye bye.